Hello dear friends, welcome to knowledge review classes. आप सभी को बता दूं कि CTET January 2024 का नोटिफिकेशन आउट हो गया है। अब जो भी कैंडिडेट सीटेट का फॉर्म भरने वाले हैं उनको कुछ चीज़ें हैं जो अच्छे से पता होनी चाहिए, अदरवाइज़ आपका जो स्कोर बोलते हैं ना कट ऑफ क्लियर नहीं भी कर सकते हैं, कर भी सकते हैं अगर आपने सही से ध्यान नहीं दिया तो। क्योंकि फॉर्म भरते वक्त उसमें जो लैंग्वेज वन होता है, लैंग्वेज टू होता है, जिसमें कौन सी आपको लैंग्वेज लेनी चाहिए ये भी हम डिस्कस करेंगे, जिससे आप ईजिली कट ऑफ पार कर सकें। ठीक है, चलिए सबसे पहले मैं बता दूं सीटेट के बारे में, जो लोग नहीं जानते, पहली बार सीटेट का नाम सुन रहे हैं। सीटेट का मतलब होता है central teacher eligibility test, CTET जिसको बोलते हैं। ये एक पात्रता परीक्षा होती है जैसे टीचर के लिए। इसके माध्यम से क्या होगा कि टीचर अगर सीटेट क्वालिफाई किए, देखिए हम जनरल कैटेगरी को लेकर चलेंगे, इसलिए जनरल कैटेगरी को लेकर मैं बताऊंगा क्योंकि सभी लोग अगर आप दूसरे स्टेट में अप्लाई कर रहे हैं, चाहे आप यूपी के हैं चाहे अपने स्टेट के, तो आप जनरल में ही अदर स्टेट में अप्लाई करते हैं तो आप जनरल कैटेगरी में आते हैं। तो हम नब्बे नंबर मान के चलते हैं कि हमें नब्बे नंबर लाना है। ठीक है, तो नब्बे नंबर अब आता है तो आप पात्र हो जाते हैं। यानी जैसे बिहार का भी एग्ज़ाम हुआ था, बीपीएससी ने प्राइमरी, माध्यमिक, उच्च माध्यमिक, यानी जिसको बोलेंगे पीआरटी, टीजीटी और पीजीटी का एग्ज़ाम लिया था। पीआरटी में मांगा था सीटेट क्वालिफाई पेपर वन होना चाहिए, यानी नब्बे नंबर, पेपर वन चाहे पेपर टू, दोनों में आपके दोनों में कम से कम नाइनटीन मार्क्स होंगे तभी आप कंसिडर किए जाएंगे एज ए जनरल। ठीक है, आप जनरल को ही मान के चले। ओबीसी का अगर मैं कंसिडर करूं तो बयासी नंबर है अगर अपने स्टेट में, तो ये हम नहीं मानेंगे क्योंकि हम जनरल कैंडिडेट को कंसिडर करके चलेंगे। क्योंकि इसका रीज़न क्या है बता दूँ। देखिए अगर आप जनरल कैंडिडेट मान के चलते हैं तो आप उसी बिहाफ पर फाइट कर सकते हैं दूसरे स्टेट में जाके। चलिए हाँ, आते हैं अपने मुद्दे पर कि आपका जो एग्ज़ाम के बारे में बात किया जाए। देखिए आपका जो फॉर्म स्टार्ट हो जाएगा वो तीन नवंबर से स्टार्ट है, यानी कल से फॉर्म स्टार्ट हो गया है और तेईस नवंबर तक फॉर्म भरे जाएंगे, यानी आपको केवल मात्र बीस दिन मिले हैं फॉर्म भरने के लिए। और आपका एग्ज़ाम कब होगा कंडक्ट, वो भी इसमें बता दिया गया है। ध्यान से देखिएगा, आपका एग्ज़ाम इक्कीस जनवरी दो हज़ार चौबीस को कंडक्ट होगा। अगर मैं अभी से बात करूं, अगर पूरा नवंबर ले लूं, नवंबर दिसंबर, यानी लगभग ढाई महीने आपके पास हैं। ठीक है, आपके पास लगभग ढाई महीने हैं सीटेट की तैयारी करने के लिए। ठीक है, अगर जो लोग पहली बार हैं, अगर जो लोग बीएड में हैं या बीटीसी में हैं, फाइनल ईयर में हैं या फिर फर्स्ट ईयर में एडमिशन लिए हुए हैं, ये सभी लोग सीटेट का फॉर्म जरूर भरिएगा, क्योंकि सीटेट के फॉर्म के लिए आपका अपीयरिंग और पास आउट से कोई मतलब नहीं है। आप अगर बीएड में एडमिशन ले लिए हैं या बीटीसी में एडमिशन ले लिए हैं तो आप पात्र हैं सीटेट एग्जाम देने के लिए। ठीक है, और ये स्कोर कार्ड हमेशा के लिए वैलिड होता है, याद रखिएगा। ठीक है, और देखिए आपको मैं बता दिया इक्कीस जनवरी को आपको एग्जाम होगा। अब हम बात कर रहे थे कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। देखिए फॉर्म आपके ऑनलाइन भरे जाएंगे और सारी चीज़ें आपको देखिए ये सीटेट की साइट है जहाँ से फॉर्म आपको फिल करना है। हम बात भी करेंगे सिलेबस का भी कि कौन-कौन से सिलेबस में अगर कोई चेंजेस हुए हैं तो क्या चेंज हुए हैं और एग्ज़ाम पैटर्न क्या है, सिलेबस का पैटर्न क्या है, कितने एग्ज़ाम के आते हैं, क्योंकि सारे स्टूडेंट्स बहुत सारे ऐसे भी होंगे जो पहली बार सीटेट के बारे में सुन रहे हैं तो उनको मैं बताना चाहूँगा, क्योंकि देखिए बेसिक क्लियर होना बहुत ज़रूरी, ठीक है, सारी चीज़ें। और सबसे पहले मैं बता दूं आपकी जो फ़ी होने वाली है, ध्यान दीजिएगा, अगर आप जनरल हैं, ओबीसी है, वो भी नॉन क्रीमी लेयर जिसको बोलते हैं, आपका इकोनॉमिक या creamy layer, non creamy layer तो आप समझ गए होंगे, नहीं समझते हैं तो बता दूं कि देखिए आपके क्राइटेरिया मान लेते हैं आठ लाख से इनकम कम है आपके परिवार की, ठीक है, आपके फादर की आठ लाख से कम इनकम है तो वो नॉन क्रीमी लेयर में आ जाएंगे, ठीक है। तो पेपर वन की अगर बात करूं या पेपर वन पेपर टू के लिए अप्लाई कर रहे हैं इंडिविजुअल, मतलब चाहे पेपर वन अप्लाई करिए चाहे पेपर टू करिए, तो हज़ार रुपये आपको पे करने होंगे। अगर आप दोनों के लिए अप्लाई करते हैं तो बारह सौ। देखिए जब से बीएड जब से बीएड पीआरटी से अलग हुआ है, ठीक है, तो ऑब्वियस सी बात है बीएड वाले पेपर टू ही भरेंगे, पेपर वन तो भर नहीं सकते। और जो क्या नाम है बीटीसी वाले हैं वो तो पेपर वन भरेंगे। तो जो हज़ार रुपये है यहाँ पर थोड़ा इनको करेक्शन करना चाहिए था, क्योंकि बीएड वाले या पेपर टू ही भर सकते हैं, तो क्या मतलब है हज़ार रुपये, इसको कम से कम सिक्स हंड्रेड करना चाहिए था। खैर पता नहीं अब इसके बारे में तो और कुछ कह भी नहीं सकते, लेकिन हमारे हिसाब से छः सौ रुपये होने चाहिए थे पेपर वन या पेपर टू इंडिविजुअल कोई अप्लाई करता है तो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। फॉर्म आपको ऑनलाइन भरना होगा, ये सारी चीज़ें हैं। और कोई डाउट्स हो तो ये कॉन्टैक्ट नंबर है जिस पर आप कॉल करके पूछ सकते हैं, कोई डाउट्स हो आपको फॉर्म भरने से या कोई, ठीक है। हम बात करेंगे आप सिलेबस के बारे में भी, क्योंकि सिलेबस क्या क्या है, एग्जाम पैटर्न क्या है, शेड्यूल क्या है, वो देख लेते हैं। देखिए आपको बता दूं कि इक्कीस जनवरी को दो शिफ्ट में पेपर होंगे। पहला शिफ्ट होगा साढ़े नौ से बारह, ठीक है, ढाई घंटे का पेपर होगा। पेपर वन पेपर टू ढाई ढाई घंटे का होगा। देखिए पेपर, देखिए यहाँ सबसे पहले पेपर टू को पहले प्राथमिकता दी गई है। पेपर टू आपका साढ़े नौ से साढ़े बारह होगा, यानी पहले पेपर टू होगा फिर पेपर वन लास्ट में होगा, ठीक है, इवनिंग में। पहले क्या होता था, आज से अगर मैं दो हज़ार तेईस की बात करूँ सीटेट की, तो पेपर ये होता था, पहले पेपर वन होता था, ठीक है, फिर पेपर टू होता था। तो इस बार इन्होंने क्या है, पेपर टू को पहले कर दिया है, पेपर वन को लास्ट में कर दिया है, ठीक। चलिए आगे हम बात करते हैं। देखिए आपका जो मोड ऑफ सबमिशन एप्लीकेशन है ऑनलाइन है, इसके अलावा और कोई माध्यम नहीं है, ऑफलाइन कोई नहीं, समझ रहे हैं, केवल ऑनलाइन फॉर्म सबमिट करना है, ठीक है, और ऑथेंटिक सोर्स से, इसके साइट पर जाकर ही भरिएगा और कहीं सोर्स से मत भरिएगा, अदरवाइज आपको प्रॉब्लम फेस करनी हो सकती है। फ़ी भी आपको ऑनलाइन पे करनी है, तो समझ गए फ़ी कितनी है। अगर आप जनरल कैंडिडेट हैं या ओबीसी हैं, अगर किसी एक चाहे पेपर वन या पेपर टू के लिए अप्लाई करते हैं, मान लेते हैं कि आप बीएड किए हैं तो पेपर टू के लिए अप्लाई करेंगे तो आपको हज़ार रुपये पे करने होंगे। चलिए आगे हम बढ़ते हैं, ठीक है। तो आगे हम बात करेंगे क्वेश्चन के बारे में, एग्जाम पैटर्न के आपका सिलेबस क्या क्या है। अगर मैं बात करूँ पेपर वन की बात करें, पेपर वन ध्यान से सुनिएगा, जो बीटीसी किए हैं, डीएलएड किए हैं, वो बीटीसी वाले बहुत ध्यान सुनिएगा, डीएलएड वाले, कि इसमें आपके पांच सब्जेक्ट्स होंगे। पांच में से पांचों कितने के होंगे, तीस नंबर के होंगे, यानी डेढ़ सौ क्वेश्चन होंगे, डेढ़ सौ मार्क्स के होंगे, जो आपके सामने स्क्रीन पर दिख रहे हैं। यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, डेढ़ सौ क्वेश्चन डेढ़ सौ मार्क्स के दिख रहे हैं। हर हर सेक्शन बना हो, जैसे सीडीपी को बोलते हैं चाइल्ड डेवलपमेंट पेडागॉजी, ठीक है।
इसका मतलब तीस क्वेश्चन होंगे तीस मार्क्स के। और इसी तरह लैंग्वेज, लैंग्वेज वन में आप क्या लेंगे देखिए बता दो। देखिए अगर आप साइंस साइड में हैं या फिर आपकी लैंग्वेज आप चाहें तो हिंदी ले सकते हैं, पहली लैंग्वेज में हिंदी ले लीजिए, दूसरे में आप इंग्लिश ले लीजिए, तो काफ़ी अच्छा स्कोरिंग हो सकता है। क्योंकि देखिए हिंदी ऐसी चीज़ है कि आप कुछ ना कुछ कितनों भी होंगे तो पंद्रह नंबर तो कर ही देंगे आप, तीस में पंद्रह नंबर हिंदी तो कर ही देंगे, कितनों भी गलत करेंगे, ठीक है। और इंग्लिश की बात किया जाए तो ऑब्वियस सी बात है, आ, दस से पाँच नंबर आप सही कर ही सकते हैं। तो पहला लैंग्वेज देखिए, अगर मैं अपना बताऊं तो मैंने पहला लैंग्वेज जो लिया था हिंदी लिया था, मैं साइंस ग्रुप से हूँ। आप एक बार इसको चेक कर लीजिएगा और किसी, ठीक है, कि आप, आपकी सब्जेक्ट्स क्या है, क्योंकि मैं साइंस से हूँ तो मैंने हिंदी पहला लिया था, दूसरा इंग्लिश लिया था लैंग्वेज, ठीक है, जो language one language two compulsory था। अगर आप किसी और ग्रुप से हैं जैसे एस एस टी, संस्कृत भी ले सकते हैं, उर्दू भी ले सकते हैं, कोई भी लैंग्वेज आप अपने अकॉर्डिंग चूज़ कर लीजिएगा जिसमें आप कंफर्टेबल हो, जिसके बारे में आप अच्छे से जानते हो, ठीक है। इसको बहुत ध्यान से देखिएगा, अच्छे से समझिएगा, उसके बाद ही लैंग्वेज चूज़ करिएगा, क्योंकि यही लैंग्वेज है जो आपको पेपर बता दूं आपको कि आपको नब्बे नंबर लाने में मदद करेगा। अगर आपने सही लैंग्वेज चूज़ किया जिसके बारे में आपको कमांड है, जानते हैं, तो आप इजीली से आप नाइन्टी नंबर ला देंगे, अदरवाइज़ आपको नब्बे नंबर लाने में दिक्कत हो जाएगी। आपको बता दूं, क्योंकि जो आपको एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा कि जो पेपर टू आपको बता दूं कि जब इस बार सीटेट का पेपर दो हज़ार तेईस का हुआ था, ठीक है, तो दिसंबर वाले की बात कर रहा हूँ, तो इसमें क्या था कि अगर बारह लाख से तेरह लाख फॉर्म भरे थे, मात्र एक लाख पास आउट हुए थे, पास हुए थे, क्लियर किए थे सीटेट। ध्यान दीजिएगा, तो ध्यान दीजिएगा इस चीज़ को। और एक चीज़ मैं बता दूँ, यहाँ पर देखिए, जो फिर मैथमेटिक्स है तीस क्वेश्चन तीस मार्क्स का, फिर एनवायरनमेंट्स है ई वी एस एनवायरमेंटल स्टडीज़ जो तीस क्वेश्चन तीस मार्क्स, यानी डेढ़ सौ क्वेश्चन डेढ़ सौ मार्क्स का है। आप जनरल, एक चीज़ मैं बता दूं, आप कोई भी कैंडिडेट हो, चाहे एस सी हो, ओ बी सी हो या फिर जनरल हो या ई डब्ल्यू एस हो, आप जनरल कैंडिडेट मान के ही तैयारी करिएगा। आपको पहले मैं बता देता हूँ, फिर मैं बता देता हूँ इसका रीज़न क्या है, क्योंकि आप जब भी मानते हैं कि हम मैं ओ बी सी मुझे बयासी नंबर लाने हैं, तो बाद में आप जब दूसरे स्टेट में जाएंगे अप्लाई करने सीटेट के थ्रू, जैसे मान लें बिहार में आप गए तो वहाँ तो आपसे सीधे बोल देगा कि आप जनरल में आएंगे तो आपको नाइन्टी नंबर चाहिए, ओबीसी का तो मैटर ही खत्म हो गया। तो क्यों आप एक हायर लेवल करने का मतलब आपके पास नाइन्टी नंबर रहेंगे तो आप किसी भी स्टेट में जाके अप्लाई सीटेट के थ्रू अपीयर हो सकते हैं, ठीक है, टीचर एग्जाम में। तो समझ गए आप मेरे कहने का मतलब, तो नाइन्टी नंबर मान के चलिएगा, आपको नाइन्टी लाना है। ये तो हुआ पेपर वन का। क्लास पेपर वन जो होता है एक से पाँच के लिए होता है, ठीक है। और एक चीज़ इसमें बता दूं कि लैंग्वेज बहुत सारी लैंग्वेज है, जिससे कोई भी लैंग्वेज आप अपीयर चूज़ कर सकते हैं। टोटल बीस लैंग्वेज आपको यहाँ पर पंद्रह लैंग्वेज दिया है जिसमें आप कंफर्टेबल हैं। लैंग्वेज वन लैंग्वेज टू जो चूज़ करना है कर लीजिए, आपके ऊपर है, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं पेपर टू की बात करूँ। पेपर टू उनके लिए होता है जो जूनियर की बात करूँ, छः से आठ। अगर बिहार, अगर मैं बिहार की बात करूँ, बिहार की छः से आठ वाली यानी जूनियर की वैकेंसी आने वाली है, तो पेपर टू जिनका भी नहीं क्लियर हुआ है वो जरूर भरिएगा।
और बड़े अच्छे से इसको पढ़िएगा, क्योंकि पेपर टू में जो क्लियर करने के चांस है बच्चों के, वो रेट है बहुत ही कम है, समझ रहे हैं ना, मात्र सात परसेंट है। अगर मैं बात करूँ तेरह लाख अगर फॉर्म भरे हैं तो मात्र एक लाख क्वालिफाई किए हैं, यानी क्लियर किए हैं सीटेट पेपर टू। तो इस हिसाब से देख लीजिएगा, क्योंकि पेपर को टफ नहीं है, लेकिन क्या है कि बच्चे ध्यान नहीं देते, पेपर वन पर ही हमेशा फोकस करते हैं, पेपर टू हमेशा गड़बड़ हो जाता है, ठीक है। और एक चीज़ मैं बता दूं, देखिए बहुत लोग को डाउट होगा, पेपर वन हो चाहे पेपर टू हो, सीडीपी दोनों की सेम है, ठीक है। अगर पेपर वन पेपर टू अगर जो लोग भर भी रहे हैं तो पूछेंगे सर दोनों कैसे तैयारी करूँ, देखिए सीडीपी दोनों की सेम है, ठीक है, तो आपको डाउट करने की ज़रूरत नहीं है। और देखिए लैंग्वेज वन में आप देखिए यहाँ भी आ गया लैंग्वेज वन, लैंग्वेज टू में कुछ भी आप ले सकते हैं जो आपको कंफर्टेबल। अगर मुझे लेना हो, अगर मैंने लिया था हिंदी लिया था पहला, और दूसरा मैंने इंग्लिश लिया था, ठीक है, क्योंकि मेरा इंग्लिश और हिंदी में कमांड्स है जिसके माध्यम से मेरा क्लियर हो गया सीटेट फर्स्ट अटेम्प्ट पे, तो आप भी ले सकते हैं। आपका जो भी कंफर्टेबल लैंग्वेज हो, जिसमें जो समझ रहे हैं आप ना, ऐसा नहीं कि मैं बोल दिया आप हिंदी ले लेते हिंदी ले लीजिए, जिसमें आप कंफर्टेबल हो अपने विवेक का इस्तेमाल करिए, वही चीज़ लीजिएगा। आप बात करें देखिए मैथ और साइंस, देखिए मैथ और साइंस की बात किया जाए बस यहाँ चेंज हो गया, मैथ और साइंस दोनों कंबाइंड करके आता है, साठ क्वेश्चन साठ मार्क्स के। उसके बाद अगर जो भी या फिर एसएसटी यानी सोशल साइंस है या सोशल साइंस या सोशल स्टडीज़ है, उनकी अगर मैं बात करूँ तो उनके भी साठ क्वेश्चन साठ मार्क्स के आते हैं, ठीक है। ये सब तो कुल मिला के डेढ़ सौ क्वेश्चन डेढ़ सौ मार्क्स से आते हैं। तो ये चीज़ें हैं जिसको मैंने बता दिया। अब देखिए कट ऑफ तो आपको अभी सी बात है, पासिंग मार्क्स सीटेट का मतलब ये नहीं कि आप डेढ़ सौ में एक सौ बीस लाएंगे तो उसको बेनिफिट मिलेगा। आप जस्ट एक क्लियरिंग पर्पज़ के लिए, अगर आप सीटेट क्लियर हैं, कोई मैटर नहीं करता कि आप चाहे सौ लाएँ डेढ़ सौ लाएँ, इससे कोई मैटर नहीं, ये आपके इंडिविजुअली के ऊपर है। आप अगर नब्बे नंबर लाते हैं सीटेट में तो आप एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए किसी भी वैकेंसी में जो टीचर की आती है, ठीक है। एक चीज़ मैं बता दूं कि सीटेट पेपर टू वही लोग देंगे जो बीएड क्लियर कर चुके हैं, ठीक है, या बीएड पास आउट हैं या फिर बीएड फर्स्ट सेमेस्टर में हैं या बीएड में उन्होंने अभी एडमिशन लिया है, ठीक है, वे लोग भी भर सकते हैं। ये मत सोचिएगा कि जो बीएड फाइनल ईयर में वही भर सकता है या फिर जो सीटेट जो लोग बीटीसी फाइनल ईयर में होंगे वही भर सकते हैं या पास आउट, ऐसा कुछ भी नहीं है। सीटेट का मतलब है कोई भी भर सकता है अगर आपने बीटीसी या बीएड में एडमिशन लिया है तो, ठीक है। और इसका वैलिडिटी हमेशा के लिए होता है, ध्यान दीजिएगा। और आपको मैंने बता दिया कि पेपर वन पेपर टू की जो फ़ी थी वो समझ गए होंगे। लेकिन एक चीज़ बता दूं, एस सी एस टी जो पर्सन डिसेबिलिटी होती है उन बच्चों की पेपर वन या टू की बात करूँ तो पाँच सौ रुपये इनके होंगे, पेपर वन टू दोनों की बात किया जाए तो छः सौ रुपये इनको पे करने होंगे, समझ गए। चलिए, और मैंने फिर से मैं बोल रहा हूँ कि यहाँ पर थोड़ा इस सी बी एस ई को सोचना चाहिए था कि जो लोग बी एड कैंडिडेट हैं उनको हज़ार रुपये आप ले रहे हैं या फिर पेपर वन, क्योंकि पेपर वन में थोड़ा कम करना चाहिए था, कम से एटलीस्ट सात सौ, छः सौ, सात सौ के करना चाहिए था, क्योंकि क्योंकि ऑब्वियस सी बात है अब तो वो चांस गया ना, क्योंकि अब तो बीएड वाले अप्लाई नहीं कर सकते, बीएड वाले तो एक ही पेपर में करेंगे ना, बीटीसी वाले भी एक ही पेपर में करेंगे, तो फिर दोनों पेपर का ये ऑप्शन देने का मतलब क्या है, हाँ, ये ऑप्शन अगर आप दोनों दे रहे हैं कोई बात नहीं, मान लेते हैं कोई बहुत कैंडिडेट ऐसे होंगे जो बीटीसी भी किए होंगे, जो बीएड भी किए होंगे, लेकिन आप जो उन, उन लोग कैंडिडेट को भी ध्यान दीजिए कि आप हज़ार रुपये ले रहे हैं, थोड़ा कम करिए इसको फीस, ये होना चाहिए था। खैर छोड़िए, अब आगे हम बात करते हैं। आ, बाकी चीज़ें हमने बता दिया कि आप कट ऑफ कितना है, कैसे, और ऑफलाइन होगा एग्ज़ाम, ओ एम आर सीट मिलेगी जिसको प्रॉपर फिल करके एग्ज़ाम लिया जाएगा, ठीक है। और ये देखिए आपका सिलेबस है, इसका पीडीएफ मैं टेलीग्राम पर अपलोड कर दूंगा, उसको पीडीएफ से आप देख लेंगे कि आपका सिलेबस क्या होने वाला है जनवरी का, ठीक है। CTET January 2024 का सिलेबस क्या है, चाहे पेपर वन हो चाहे पेपर टू का, देख लेंगे, ठीक है। टेलीग्राम ज्वाइन करने के लिए आपको करना क्या है, टेलीग्राम के लिए बता दूं कि मेरे चैनल के अबाउट सेक्शन में चले जाइएगा, वहां से टेलीग्राम लिंक है, उसको ज्वाइन करना मत भूलिएगा आप, क्योंकि वहीं पर सारी चीज़ें आपको मिल जाएगी। अब देखिए सीटेट अगर मैं सीडीपी की बात करूँ, वाइगोत्स्की है, कोहलबर्ग हैं, ठीक है, जिन पियाजे हैं, इन सब के बारे में भर भर के क्वेश्चन आते हैं, चाहे इस पेपर में उस पेपर किसी में। फिर पेडोगॉजी आते हैं, इसके बारे में मैंने एग्जाम पैटर्न के बारे में ऑलरेडी मैंने प्रीवियस वीडियो बना दिया, उसको आप देख सकते हैं, क्योंकि बहुत अच्छे समझाया कि देखिए चाहे CTET January इस समय सीटेट चाहे तेईस का हो या फिर चौबीस का हो, चेंजेस सिलेबस में कुछ भी नहीं है, सब कुछ सेम है, एग्जाम पैटर्न भी सेम है। हालांकि एक चीज़ बदली है जिसको मैंने बताया भी, अभी मैं फिर याद दिला दूं कि जो पेपर टू शाम को होता था वो पेपर टू फर्स्ट शिफ्ट में होगा। याद रखिए पेपर टू फर्स्ट शिफ्ट में होगा, क्योंकि पेपर टू जो बीएड कैंडिडेट हैं बहुत ज़्यादा हैं, तो फर्स्ट शिफ्ट में पेपर टू होगा, पेपर वन जो होगा सेकेंड शिफ्ट में होगा, याद रखिएगा, ठीक है। बस यही डिफरेंट है और कुछ नहीं। हाँ, एक चीज़ और बता दूं, अगर आप सीटेट का फॉर्म लेट भरते हैं तो आपको हो सकता है कि आप जो सेंटर डालें वो सेंटर आपको ना भी मिले, लेकिन आप जितना जल्दी भरेंगे उतना पॉसिबिलिटी है कि आपको सेंटर आपके होम टाउन में मिल जाएगा जहां आप फिल करेंगे। कहते हैं ना फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व की सर्विस है, ध्यान दीजिएगा, ठीक। इसी तरह आपको मैं बता दूं, ये सारी चीज़ें की बात बता दूं कि जो लोग पेपर टू की बात किया जाए, पेपर टू में सीडीपी का सिलेबस ऑलमोस्ट सेम है। आप साइंस से हैं तो साइंस का सिलेबस क्या होगा, अगर आप एसएसटी से हैं, मान लें जियोग्राफी है, पॉलिटी है, हिस्ट्री, जिस सब्जेक्ट से है उसका सिलेबस आपको टेलीग्राम पर देखने को मिल जाएगा। मैं पूरा पीडीएफ का अपलोड कर दे रहा हूँ, वहाँ से आप देख लीजिएगा। फॉर्म के बारे में मैंने बता दिया कैसे भरने। हाँ, एक चीज़ ध्यान रखिएगा, फॉर्म थोड़ा अच्छे से भरिएगा, कोई गलती मत करिएगा, अदरवाइज़ आपको फॉर्म में करेक्शन करने का मौका नहीं मिलेगा, ठीक है। तो मेरे द्वारा बताई गई जानकारी आपको समझ में आ गई है और आपके पास आज से लगभग ढाई महीने का समय है, अगर देखा जाए तो काफ़ी है। जो लोग अगर जो लोग अभी बीटीसी और बीएड कर रहे हैं या जस्ट एडमिशन लिए हैं, उनके लिए बहुत गोल्डन अपॉर्चुनिटी है कि आप सीटेट अभी क्लियर कर लेंगे तो आपके लिए एक बर्डन कम हो जाएगा, ठीक है। तो जो लोग इस चैनल पर आए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते हैं, नहीं लाइक करते हैं, जिसके वजह से मोटिवेशन नहीं आता है। अगर आप लाइक सब्सक्राइब करते जाएंगे तो उससे मोटिवेशन आएगा, जिससे हमें और भी इंफॉर्मेशन खोज कर लाने में, बताने में बड़ी अच्छा लगेगा। क्योंकि हम टीचर एग्ज़ाम की कोई भी वैकेंसी हो आपके साथ शेयर करते हैं और वो भी ऑथेंटिक होती है। ये भी नहीं कि कहीं से हम खुद सर्च करते हैं, खुद उसको अप्लाई करते हैं, उसके बाद ही आपको सप्लाई करते हैं। ठीक है, बताते हैं। चलिए, ये इन्फॉर्मेशन थी। इसके अलावा कोई डाउट्स हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं और ये कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप किस एरिया से हैं, आपने फॉर्म कब भरा। अगर कोई हेल्प चाहिए तो ऑलवेज रेडी है हम लोग। और अगर कोई सीटेट्स की कोई प्रॉब्लम होती है तो उनके साइट पर जाके उनके टोल फ्री नंबर है, बेहिचक जाके आप कांटेक्ट करिए। ठीक है, क्योंकि आप पैसे दे रहे हैं, फॉर्म भर रहे हैं, तो अपने दायित्व को समझिए। ठीक है, और चैनल को सपोर्ट करिए, यही आपसे विनम्र निवेदन है। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।